हेलो दोस्तों, विश्व के भूगोल ke antargat हमने पिछले थ्योरी में जो है, पिछले वीडियो में हमने जो है कृष्ण छिद्र जो है ब्लैक होल, ब्रह्मांड जो है कॉस्मस और विश्व भूगोल की जो रूपरेखा के बारे में हमने चर्चा किए थे, जिसमें कि कुछ राशियों के राशियों का जो है हमने चर्चा किया, गॉड पार्टिकल्स, ये सब के बारे में हमने पिछली वीडियो में चर्चा कर लिए थे। तो हम आज महत्वपूर्ण रूप से जो है इसके आगे जो है आज हम उसी विषय में चर्चा करेंगे दोस्तों, सौर मंडल के बारे में, सोलर सिस्टम के बारे में। तो दोस्तों हम समय को नुकसान नहीं करेंगे, आप लोग बस जल्द से जल्द वीडियो को शेयर कर दीजिए और हम जो है कि आज का टॉपिक जो है सौर मंडल सोलर सिस्टम हम शुरू कर रहे हैं। दोस्तों शेयर कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। सूर्य एवं उसके चारों ओर भ्रमण करने वाले आठ ग्रह, छाछठ उपग्रह, धूमकेतु, उल्काएँ तथा क्षुद्र ग्रह जो है संयुक्त रूप से जो है हमारे सौरमंडल में मौजूद होते हैं, सौरमंडल में जो है मौजूद हैं, जिसके तहत सौरमंडल जो हमारा है, अगर पूछ लिया जाए सौरमंडल क्या है, सौरमंडल ke antargat कौन कौन से क्या आते हैं, तो आठ ग्रह, छाछठ उपग्रह, धूमकेतु, उल्काएँ तथा क्षुद्र ग्रह जो है यह संयुक्त रूप से हमारे सौरमंडल में समाहित होते हैं, जिसे हम सौरमंडल कहते हैं। सूर्य एक गैसीय गोला है जो जो है ऊर्जा एवं प्रकाश जो है उत्सर्जित करता है करता है। जो हमारा सूर्य है वह एक गैसीय गोला है जो कि ऊर्जा एवं प्रकाश को यह उत्सर्जित करता है। सूर्य सौरमंडल का जन्मदाता है। इसे हम जो है सूर्य को हम जो है इसका मुखिया भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मुखिया भी जो है सौरमंडल का मुखिया जो है सूर्य का, सूर्य को हम कहते हैं। सूर्य की ऊर्जा का स्रोत उसके केंद्र में हाइड्रोजन परमाणुओं का नाभिकीय संलयन द्वारा जो है हीलियम में बदलना। सूर्य का ऊर्जा जो है वह पूर्ण रूप से जो है स्रोत, जो उसका जो सूर्य का स्रोत होता है, जो ऊर्जा का स्रोत होता है, जो हाइड्रो हाइड्रोजन परमाणु है उसके जो है नाभिकीय संलयन जो है संलयन के द्वारा जो है हीलियम में बदलना होता है। सूर्य में इकहत्तर प्रतिशत जो है हाइड्रोजन, छब्बीस दशमलव पाँच हीलियम तथा दो दशमलव पाँच अन्य तत्व पाए जाते हैं। सूर्य की सतह का जो है तापमान छः हज़ार अंश सेल्सियस है एवं केंद्र का ताप जो है पंद्रह मिलियन जो है अंश सेल्सियस माना जाता है।
जो सूर्य का बाहरी सतह होता है उसका जो होता है छः हज़ार सेल्सियस जो है सेल्सियस टेम्परेचर, और उसके जो केंद्र होते हैं मध्य जो होता है उसका जो है पंद्रह मिलियन जो है पंद्रह मिलियन जो है अंश सेल्सियस जो है उसका टेम्परेचर माना जाता है, ताप माना जाता है। सूर्य ने अपने जीवन काल के चार दशमलव पाँच अरब वर्ष अभी तक पूरे किए तथा इतने ही वर्ष और पूरे करेगा। सूर्य जो है वह अपने जीवन काल के जो है चार दशमलव पाँच अरब वर्ष अभी तक पूरे किए हैं तथा इतने ही वर्ष और इसके आगे जो है पूरा करेगा। उसके बाद क्या होगा अब वो कोई नहीं जानता। सूर्य के प्रकाश की चाल जो है जो है तीन गुणे आठ घात आठ मीटर प्रति सेकंड, मतलब तीन लाख जो है किलोमीटर प्रति सेकंड जो होता है सूर्य के प्रकाश की चाल होता है। क्या होता है? तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में जो है आठ मिनट अट्ठारह सेकंड लगते हैं। अक्सर परीक्षाओं में पूछा गया है कि जो है सूर्य से जो प्रकाश हमारी पृथ्वी पहुंचता है उस जो है वह पहुंचने में कितना समय लगता है, तो आठ मिनट अठारह सेकंड। कभी कभी बढ़ा कर पूछ दिया जाता है आठ मिनट अठारह सेकेंड, आठ मिनट सत्रह सेकेंड, आठ मिनट उन्नीस सेकेंड और आठ मिनट चौदह सेकेंड। तो बच्चों दोस्तों इस क्वेश्चनों को जो है याद करके रखिए। कभी कभी एग्जामिनर जो होता है वह कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए जो है जो है एक तरफ से जो है समय को निर्धारित कर देता है, अठारह सेकेंड, उन्नीस सेकेंड, सत्रह सेकेंड, इसी में बच्चे जो है उलझ जाते हैं। तो आठ मिनट अठारह सेकेंड ये हमारा जो है सूर्य से प्रकाश जो है पृथ्वी पहुंचने में समय लगता है। सूर्य का प्रकाश एक वर्ष में जो है नाइन पॉइंट फोर सिक्स जो है इंटू टेन पावर फिफ्टी जो है मीटर की दूरी तय करता है। इसे हम प्रकाश वर्ष कहते हैं। क्या कहते हैं? लाइट ईयर कहते हैं। प्रकाश मंडल जो है फोटोस्फीयर जो है सूर्य का वह भाग है जो हमें आँखों से दिखाई देता है। कोरोना, कोरोना क्या है? कोरोना एक कोरोना नहीं है जिसे जिसके कारण हमारा देश जो है आज लगभग आठ दस महीने हो जा रहा है लॉकडाउन के हम शिकार हुए हैं। इसमें जो है बेचारे बेरोज़गार जो हैं, जो दैनिक कामकाज करते थे, जिसके सहारे वो अपना जीवन यापन करते थे, वह जो है उनका बहुत नुकसान हुआ और नुकसान हो रहा है। बड़े बड़े जो है कंपनियां सब बंद हो गए, जिससे कि हमारे कार्यकर्ता लोग जो है वह इस कोरोना के, कोरोना बीमारी के जो है ज़्यादा कोरोना बीमारी से जिन्हें डर नहीं लगता है, जो कि भूख से पीड़ित व्यक्ति जो है बहुत ज़्यादा ग्रसित हो रहे हैं। तो ये हमारा कोरोना वह कोरोना नहीं है। कोरोना जो दिया गया है इसमें वह सूर्य का बाह्यतम भाग है, जो केवल सूर्य ग्रहण के समय दिखता है। कभी-कभी प्रकाश मंडल के परमाणुओं का जो है तूफान तेजी से निकलता है, इसे सौर जो है इसे सौर ज्वाला कहते हैं। क्या कहते हैं? सौर ज्वाला। सौर ज्वालाएं जो है जब पृथ्वी के वायुमंडल से होकर गुजरती है तो हवा के कणों से टकराकर रंगीन प्रकाश में जो है उत्पन्न करती है, जो है कि रंगीन जो प्रकाश है, जो कि रंगीन प्रकाश के रूप में वह उत्पन्न करती है सौर ज्वालाएं। सौर मंडल में ग्रहों की संख्या, तो जो हमारे सौर मंडल जो है, सौर मंडल में ग्रहों की संख्या आठ है। कौन कौन से हैं? तो वह है बुध है, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस जिसे अरुण कहते हैं, नेपच्यूनियम जिसे वरुण कहते हैं, जो कि सूर्य से दूरी के अनुसार है। यह सूर्य से दूरी के अनुसार जो है सीरियल वाइज बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस जो है अरुण और वरुण, नेपच्यूनियम, यह सूर्य के जो है सूर्य से दूरी के अनुसार यह दर्शाया गया है सौरमंडल के आठों ग्रह। सूर्य तथा पृथ्वी के मध्य ग्रह जो है बुध एवं शुक्र हैं। हब्बल अंतरिक्ष टेलीस्कोप ने पहली बार एक दूरस्थ तारे के सतह की छाया भेजी। उस तारे का नाम जो है बीटलग्यूस है। क्या है? बीटलग्यूस। जो बीटलग्यूस तारे हैं वह हब्बल अंतरिक्ष टेलीस्कोप ने पहली बार एक दूरस्थ तारे के सतह की छाया जो भेजी थी, उस तारे का नाम है बीटलग्यूस। पृथ्वी स्थित है शुक्र एवं मंगल के मध्य। जो हमारा शुक्र ग्रह और मंगल ग्रह है, इसके मध्य जो है हमारा पृथ्वी स्थित है। ग्रह जो है अप्रकाशवान होते हैं, किंतु सूर्य के प्रकाश से वह प्रकाशित होते हैं। ग्रह में जो है कोई भी प्रकाश जो है उत्पन्न करने की जो है क्षमता नहीं होती है, यह सूर्य के प्रकाश से जो है चमकता है। जो सूर्य से जितना नज़दीक होता है वो उतना ही ज़्यादा चमकीला दिखाई देता है, और जो तारे ग्रह जो है सूर्य से दूर होते हैं वह जो है कम चमकीले दिखाई देते हैं। क्षुद्र ग्रह जो है तारों एवं ग्रहों एवं उपग्रहों के अलावा जो है अनगिनत छोटे पिंड भी सूर्य के चक्कर लगाते हैं, जिसे क्षुद्र ग्रह कहा जाता है। क्षुद्र ग्रह कौन कौन से ग्रह के बीच देखे जाते हैं? तो वह मंगल और बृहस्पति। जो मंगल ग्रह और बृहस्पति ग्रह है, इन्हीं के बीच जो है हमारा क्षुद्र ग्रह देखने को मिलता है। हाइड्रोजन, हीलियम तथा मीथेन प्रमुख गैसें हैं जो कि विद्यमान होती हैं कहाँ पे? वह पे जो है बृहस्पति पे, शनि पर और तथा मंगल ग्रह, ये तीनों ग्रह पे हाइड्रोजन, हीलियम और मीथेन जो है यह प्रमुख रूप से गैसें वहाँ पे विद्यमान पाई जाती है।
सूर्य के केंद्र में उपस्थित पदार्थ होते हैं कौन से? गैस तथा प्लाज्मा। गैस तथा प्लाज्मा जो है सूर्य के केंद्र में उपस्थित पदार्थ माना जाता है। सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है नाभिकीय संलयन द्वारा और प्रत्येक सूर्य ग्रहण होता है केवल अमावस्या या प्रतिपदा के दिन। प्रत्येक सूर्य ग्रहण जब लगता है वह केवल अमावस्या के दिन या प्रतिपदा के दिन। हीरक वलय एक दृश्य है जिसे देखा जा सकता है केवल पूर्णतया पश्च जो है पथ चिन्ह के परिधि क्षेत्रों पर। खग्रास पूर्ण जो है सूर्य जो है सूर्य ग्रहण केवल सीमित जो है भूक्षेत्र में ही दिखाई पड़ता है, क्योंकि पृथ्वी के अनुप्रस्थ परिच्छेद की तुलना में पृथ्वी पर पड़ने वाला चंद्रमा की छाया का आकार छोटा होता है। इसी कारण जो है सूर्य ग्रहण जो है केवल सीमित भूक्षेत्र में ही दिखाई पड़ता है। सूर्य की अपेक्षा के ठंडे भाग जिनका जो है तापमान पंद्रह सौ अंश सेल्सियस तक होता है, सौर कलंक सन स्पॉट कहलाता है। क्या कहलाता है? सन स्पॉट। दोस्तों सूर्य से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य है, जैसे पृथ्वी से न्यूनतम दूरी चौदह दशमलव सात जीरो करोड़ किलोमीटर, पृथ्वी से मध्य दूरी चौदह दशमलव नौ आठ करोड़ किलोमीटर, आयतन जो है पृथ्वी से तेरह लाख गुना अधिक है, ऊर्जा उत्सर्जन जो है दस घाते छब्बीस जूल प्रति सेकेंड, पृथ्वी से अधिकतम दूरी जो है पंद्रह दशमलव दो एक करोड़ किलोमीटर, सूर्य का जो व्यास है वह तेरह दशमलव नौ दो जीरो जीरो। सूर्य का व्यास जो दिया गया है, सूर्य का व्यास जो है तेरह लाख बानवे हजार किलोमीटर है। तलीय गुरुत्व जो है पृथ्वी से अट्ठाईस गुना अधिक है। एक खगोलिक एकक जो है दूरी जो है सूर्य और जो है पृथ्वी और सूर्य के बीच की जो है दूरी जो है एक खगोलिक ककक जो है ककक के नाम से जो है नाम से जो है यूनिट के नाम से जाना जाता है। सूर्य और पृथ्वी के बीच की औसत दूरी जो है वह कितना है? तो एक सौ पचास गुणे दस घात छः किलोमीटर। सूर्य से पृथ्वी की दूरी तो एक दशमलव जो है सॉरी एक सौ उनचास दशमलव छः मिलियन किलोमीटर है। कितना है? एक सौ उनचास दशमलव छः मिलियन किलोमीटर। और सूर्य से जो है पृथ्वी के बीच जो है औसत दूरी जो है वह एक सौ पचास मिलियन किलोमीटर माना जाता है। उपसौर जो है पृथ्वी जब सूर्य के अत्यधिक नज़दीक होती है तो इसे उपसौर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उपसौर कहा जाता है। क्या? जब पृथ्वी सूर्य के अत्यधिक नज़दीक होती है। ऐसी स्थिति जो है तीन जनवरी को माना जाता है।
पृथ्वी सूर्य से जो है निकटतम दूरी पर होती है, जो कि तीन जनवरी को दिखाई देता है, तीन जनवरी को माना जाता है। कौन सा ग्रह सबसे कम समय में सूर्य का चक्कर लगाता है? तो हमारा बुध जो ग्रह है वह सूर्य के नज़दीक है, इसलिए जो है सबसे कम समय में वह चक्कर लगा देता है। बुध और शुक्र का कोई उपग्रह नहीं है, बाकी सबके जो है उपग्रह माने जाते हैं, उपग्रह हैं। यही बुध और शुक्र जो ऐसा ग्रह है जिसके कोई उपग्रह नहीं है। सौरमंडल का सर्वाधिक जो है गर्म ग्रह, तो सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह शुक्र को माना जाता है। सांझ का तारा तथा भोर का तारा शुक्र को कहा जाता है। परीक्षा में पूछा जाता है कि सांझ का तारा या भोर का तारा किस ग्रह को कहा जाता है, तो शुक्र ग्रह को जो है सांझ का तारा या भोर का तारा कहा जाता है। शनि आकार की दृष्टि से सौरमंडल का जो है दूसरा सबसे बड़ा ग्रह माना जाता है। शनि जो है सूर्य की परिक्रमा उनतीस दशमलव पाँच वर्षों में पूरी कर लेता है, जबकि शनि की सबसे बड़ी विशेषता या रहस्य इसके मध्य रेखा के चारों ओर पूर्ण विकसित वलयों का होना, जो रिंग पाया जाता है, इसके विकसित होने का होना माना जाता है। शनि के वलय अनेक छोटे छोटे कणों एवं पिंडों से मिलकर बने हैं, जो सामूहिक रूप से गुरुत्वाकर्षण के कारण इसकी परिक्रमा करते हैं। शनि को काला ग्रह या दृश्य ग्रह भी कहा जाता है। पूछा जाता है, परीक्षा में पूछा गया है कि काला ग्रह किसे कहा गया है, तो शनि ग्रह को ही काला ग्रह कहा जाता है या कहा गया है। आई ए यू के नवीनतम आंकड़ों के अनुसार दूसरा सर्वाधिक जो है बासठ उपग्रहों वाला ग्रह जो है वह शनि को माना जाता है, शनि ग्रह को। इसकी खोज जो है सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में sir William Herschel sir William Herschel द्वारा किया गया था। यूरेनस सौरमंडल का सातवां एवं आकार में तीसरा सबसे बड़ा ग्रह यूरेनस माना जाता है। यूरेनस जो कि अरुण कुमार कहते हैं, अरुण ग्रह को सूर्य की परिक्रमा जो है चौरासी वर्षों में कर, पूरा कर लेता है। इस ग्रह पर वायुमंडल बृहस्पति तथा शनि की ही भांति सघन है। अरुण ग्रह के वायुमंडल में हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन व अमोनिया पाया जाता है। सूर्य से काफ़ी दूर होने के कारण यह ग्रह काफ़ी ठंडा पाया जाता है। जो अरुण ग्रह है सूर्य से काफ़ी दूर होता है, इसी जो कारण यह बहुत ठंडा पाया जाता है, काफ़ी ठंडा ग्रह माना जाता है। अरुण सौरमंडल का तीसरा सर्वाधिक जो है सत्ताईस उपग्रहों वाला ग्रह माना जाता है। अरुण पर सूर्योदय पश्चिम दिशा में एवं सूर्यास्त पूर्व दिशा में देखने को मिलता है।
यह अपने कक्ष पर सूर्य की ओर इतना झुका हुआ है कि इसे लेटा हुआ ग्रह भी कहते हैं। तो कभी कभी परीक्षा में पूछ लिया जाता है लेटा हुआ ग्रह किसे कहा जाता है, तो लेटा हुआ ग्रह जो है अरुण को कहते हैं, अरुण ग्रह को। वरुण सूर्य का आठवां ग्रह है। इसकी खोज जो है 1846 ईस्वी में जोहान गाले, जो जोहान गाले महोदय जी है, उन्होंने 1846 में जो है वरुण सूर्य की जो है कि आठवां ग्रह है इसकी खोज किए थे। वरुण ग्रह जो है एक सौ जो है पैंसठ वर्ष में सूर्य की परिक्रमा को पूरा करता है। वरुण के चारों ओर आते शीतल मीथेन का जो है बादल छाया हुआ होता है। वरुण ग्रह की जो है चारों ओर जो है शीतल जो है मीथेन का बादल जो है मीथेन गैस का बादल छाया हुआ हमेशा पाया जाता है। हालिया अन्वेषणों से ज्ञात हुआ कि वरुण पर जो है वरुण ग्रह पर जो है सल्फ्यूरिक एसिड जो कि H two S O four भी बहुत विपुल मात्रा में जो है उपलब्ध है। वरुण को हरा ग्रह कहते हैं। हरा ग्रह किसे कहा जाता है? तो हरा ग्रह जो है वरुण को कहा जाता है। वरुण सौरमंडल का चौथा सर्वाधिक जो है उपग्रहों वाला जो है जो कि तेरह उपग्रह पाया जाता है, वह चौथा सर्वाधिक उपग्रह माना जाता है। इसका सबसे बड़ा उपग्रह ट्रिटॉन तथा दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह नेरिड। जो वरुण ग्रह है इसका जो है सबसे बड़ा उपग्रह जो है ट्रिटॉन और दूसरा जो सबसे बड़ा उपग्रह जो है नेरिड, जो कि तेरह उपग्रहों में से माना जाता है। हम चर्चा करेंगे प्लूटाइड, प्लूटाइड के बारे में चर्चा करेंगे। प्लूटाइड है क्या? वर्ष 2008 में प्लूटो सहित जो है प्लूटो सहित सभी क्षुद्र ग्रहों के लिए प्लूटाइड नामक एक नवीन श्रेणी सृजित की गई। प्लूटाइड श्रेणी में सभी क्षुद्र ग्रह शामिल हैं। जो क्षुद्र ग्रह पाए जाते हैं वह सभी ग्रह जो हैं प्लूटाइड श्रेणी में जो है शामिल हैं। प्लूटाइड श्रेणी में सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह जो है एरिस 2003 जो भी जो है 313 है, जो वर्ष 2006 में ग्रह की श्रेणी से हटाए गए प्लूटो से भी बड़ा है। जो कि हमारा एक ग्रह जो है प्लूटो था, जो कि 2006 में यह ग्रह की श्रेणी से हटा दिया गया, जो है जो कि प्लूटो जो हमारा ग्रह था जो कि 2006 में हटाया गया, इस ग्रह से जो है प्लूटाइड जो है सबसे जो है बड़ा क्षुद्र ग्रह जो है इससे बड़ा ग्रह माना जाता है। सूर्य के बाद जो है पृथ्वी से सबसे नज़दीकी तारा कौन सा है? तो हम पहले पढ़ चुके हैं प्रॉक्सिमा सेंचुरी और अल्फा सेंचुरी जो दो जो हमारा जो है सबसे नज़दीकी तारा है, यह सूर्य के बाद जो है पृथ्वी से सबसे नज़दीक तारे तारों में से यह हमारा माना जाता है।
सूर्य का पृष्ठीय तापमान आंका गया है तो पृष्ठीय तापमान जो है छः हज़ार अंश सेल्सियस माना गया है। सूर्य की बाह्यतम परत को कहते हैं किरीट, कोरोना। कोरोना जो है सूर्य की बाह्यतम परत जो है उसे हम कोरोना जो है किरीट के नाम से जानते हैं। सूर्य की ऊर्जा का स्रोत किस प्रक्रिया में निहित होती है? तो जो है नाभिकीय संलयन, जो हाइड्रोजन का जो संलयन होता है, नाभिकीय विखंडन होता है, वो नाभिकीय संलयन के द्वारा जो है सूर्य की ऊर्जा का स्रोत जो है निहित होता है। किसको लाल ग्रह कहा जाता है? तो मंगल ग्रह को लाल ग्रह कहा जाता है। किसे ब्लू प्लेनेट कहा जाता है? तो पृथ्वी को जो है ब्लू प्लेनेट कहा जाता है। तुल्यकाली जो है उपग्रह पृथ्वी के गिर्द घूमता है तो पश्चिम से पूर्व की तरफ घूमता है। सौरमंडल में हाल में खोजे गए सबसे बाहरी जो क्षुद्र ग्रह है उसका क्या नाम दिया गया? तो उसका नाम सेडना दिया गया। एक जीवधारी के रूप में पृथ्वी का वैज्ञानिक नाम जो है ग्रीन प्लेनेट। एक जीवधारी के रूप में जो पृथ्वी का वैज्ञानिक नाम पड़ा वह ग्रीन प्लेनेट के नाम से जाना जाता है। पृथ्वी का व्यास जो है बारह हज़ार आठ सौ किलोमीटर है। मंगलन जो मैगलन अंतरिक्षयान जो है वह किस ग्रह हेतु भेजा गया था? तो वह शुक्र ग्रह हेतु भेजा गया था। पृथ्वी के तरह अभ्यंतरण से भिन्न जो है चंद्रमा का अभ्यंतर जो है वह श्यान द्रव्य के रूप में जाना जाता है, श्यान द्रव्य। पृथ्वी के जुड़वा बहन कहे जाने वाले ग्रह का नाम जो है वह शुक्र। परीक्षाओं में मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, पूछा जाता है जुड़वा ग्रह सॉरी जुड़वा बहन जो है पृथ्वी के जुड़वा बहन किस ग्रह को माना जाता है? तो सूर्य को जुड़वा बहन के नाम से जाना जाता है। पृथ्वी तक पहुंचने के लिए सूर्य से चला प्रकाश समय लेता है लगभग आठ मिनट बीस सेकेंड। पृथ्वी से जो है पृथ्वी से जो है पहुंचने के लिए जो सूर्य से जो चला प्रकाश जो है आठ मिनट अट्ठारह सेकेंड माना गया है। आठ मिनट अट्ठारह, अगर आठ मिनट अट्ठारह सेकेंड अगर आंसर में न दिया जाए और जो है तो आठ मिनट बीस सेकेंड को हम लगा सकते हैं। पृथ्वी के सबसे नज़दीक का तारा जो है वह सूर्य है। पृथ्वी से सबसे नज़दीक ग्रह जो है वह मंगल ग्रह है। पृथ्वी को जो है सूर्य का परिक्रमा करने में जो समय लगाता है वह तीन सौ पैंसठ दशमलव दो पाँच दिन। कितना समय लगाता है? दो सौ। अपने परिक्रमा पथ में पृथ्वी लगभग किस माध्य वेग से सूर्य का चक्कर लगाती है? तो वह तीस किलोमीटर प्रति सेकंड के वेग से। लीबनिट्ज पर्वत कहाँ स्थित है? तो वह चंद्रमा पर स्थित है, जो कि चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पैंतीस हजार जो है फीट ऊंची है। किस क्षेत्र में मध्यरात्रि को देखा जा सकता है? आर्कटिक और अंटार्कटिका क्षेत्र में। जो मध्यरात्रि होता है उसे जो है आर्कटिक और अंटार्कटिक क्षेत्र में जो है देखा जा सकता है। मध्यरात्रि जो है सूर्य का क्या अर्थ है? तो सूर्य का ध्रुवीय वृत्त में देर तक चमकना।
नासा ने किसका अध्ययन करने के लिए मैसेंजर सैटेलाइट लॉन्च किया था? तो वह बुध जो है मरकरी है, इसकी अध्ययन करने के लिए जो है मैसेंजर सैटेलाइट लॉन्च किया था। कौन सा ग्रह हरे प्रकाश को उत्सर्जित करता है? दोस्तों यूरेनियम जो है, यूरेनस जो है उसके लिए जो है हरे प्रकाश को उत्सर्जित करता है हमारा ग्रह जो है यूरेनस। दोस्तों सभी हमारा जो है क्वेश्चन जो हमारा है इम्पोर्टेंट है, बस इसे आप नोट डाउन करते चलिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहिए। सर्वाधिक चमकीला ग्रह, तो सर्वाधिक चमकीला ग्रह हमारा सूर्य को माना जाता है और सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह जो है वह गैनीमेड जो कि बृहस्पति का है। सबसे ऊंचा पर्वत किस ग्रह पर स्थित है? तो मंगल ग्रह पर जो है सबसे ऊंचा पर्वत स्थित है, जिसे निक्स ओलंपिया पर्वत के नाम से जानते हैं। आकाश में सबसे चमकीला तारा कौन सा है? तो साइरस जो हमारा है वह आकाश में सबसे चमकीला तारा का नाम है। किसके गुरुत्वाकर्षण के कारण ज्वार भाटा आता है? तो पृथ्वी पर सूर्य और चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के कारण हमारा ज्वार भाटा जो समुद्रों में आता है वह पृथ्वी और सूर्य की जो है सॉरी पृथ्वी पर सूर्य और चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के कारण। किस खगोलीय पिंड में हीलियम फोर प्रचुर जो है प्रचुर मात्रा में है? तो वह पृथ्वी पर जो है हीलियम फोर जो है वह प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। सुपरनोवा क्या है? तो वह विस्फोटी तारा है जो कि सुपरनोवा के नाम से जानते हैं। हमारे सौरमंडल में कौन सा ग्रह लगभग पृथ्वी जितना बड़ा है? तो वह शुक्र जो वीनस के नाम से जानते हैं, यह हमारे सौरमंडल में जो है जो है पृथ्वी जितना बड़ा जो है लगभग ग्रह माना जाता है। आकार के अनुसार ग्रहों का आव जो है आरोही क्रम जो है वह है, आरोही क्रम जो हमारा दिया गया है वह बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल एवं बुध। आरोही क्रम जो है, आरोही क्रम में जो दिया गया है आरोही क्रम जो है कि पृथ्वी, शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल तथा बुध है। आकाश में कभी-कभी दिखने वाली एक सिर एवं एक पूंछ की आकृति जो होती है जिसे हम धूमकेतु या पुच्छर तारा कहते हैं, उसे कॉर्नेट कहते हैं, जो कि आकाश में दिखाई देता है। सूर्य के निकट पहुंचने पर धूमकेतु गर्म हो जाता है तथा वाष्पित होकर जो है सिर एवं पूंछ का निर्माण करता है। जो सूर्य के निकट पहुंचने पर धूमकेतु जो होता है वह गर्म होकर के सिर और पूंछ के जो है निर्माण, हेड और टेल का निर्माण करता है। हेली का धूमकेतु जो होता है वह छिहत्तर वर्ष बाद जो है तैंतीसवीं बार उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में देखा गया। अब इसके दिखने की संभावना जो है दो हज़ार बासठ ईस्वी में माना जाता है।
क्षुद्र ग्रह तथा बृहस्पति ग्रहों के बीच में सूर्य की परिक्रमा करते हैं। जो क्षुद्र ग्रह होते हैं वह मंगल तथा बृहस्पति ग्रहों के बीच वह जो है परिक्रमा करते हैं। क्षुद्र ग्रह जो है सैकड़ों किलोमीटर आकाश जो आकार के आकाशीय पिंड है, जिनकी उत्पत्ति ग्रहों के विस्फोट के फलस्वरूप टूटे हुए खंडों से हुई है। चिरॉन, चिरॉन क्या है? वह क्षुद्र ग्रह है जो कि शनि एवं यूरेनस ग्रहों के इर्द गिर्द चक्कर लगाता है, आसपास चक्कर लगाता है, इसे हम चिरान कहते हैं। सबसे पहले क्षुद्र ग्रह जो है सेरस की खोज इटली के पियाजी ने 1801 ईस्वी में किया था। नंगी आंखों से देखे जाने लायक एकमात्र क्षुद्र ग्रह हमारा को कौन सा है? वह है फोरवेस्टा। फोरवेस्टा ऐसा क्षुद्र ग्रह है जिसे हम अपने नग्न आंखों द्वारा भी देख सकते हैं। मत जो है एकमात्र क्षुद्र ग्रह हमारा जो है फोरवेस्टा है। अंतरिक्ष में जो है घूमते हुए धूल व गैस पिंड जो है पृथ्वी के वायुमंडल से घर्षण के कारण चमकने लगते हैं एवं पृथ्वी पर पहुंचने से पहले जलकर राख हो जाते हैं। इन्हें हम क्या कहते हैं? इन्हें हम उल्कापिंड कहते हैं। उपग्रह ऐसे आकाशीय पिंड हैं जो अपने अपने जो है ग्रहों के परिक्रमा करते हैं एवं साथ ही इनके साथ सूर्य की भी जो है परिक्रमा करते हैं। ग्रहों के समान उपग्रहों का भ्रमण पथ भी अंडाकार होता है। सौरमंडल का सबसे बड़ा जो है उपग्रह गैनीमेड जो कि बृहस्पति तथा दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह टाइटन है जो कि शनि ग्रह का उपग्रह है। बिना रुकावट वैश्विक प्रसारण हेतु कम से कम कितने तुल्यकाली उपग्रह जरूरी होंगे? तो वह तीन जो है कम से कम तीन तुल्यकाली उपग्रह। पृथ्वी के परितः घूमने वाले कृत्रिम उपग्रह से बाहर गिराई गई गेंद जो है वह पृथ्वी के परितः उपग्रह के समान आवर्तकाल के साथ उसी के कक्षा में घूमती रहेगी। यह जो है अगर किसी कृत्रिम उपग्रह से जो है बाहर जो है कोई गेंद गिराई जाती है तो इस जो है उपग्रह के समान जो है उसके आवर्तकाल के साथ जो है हमारी गेंद जो है उसके साथ जो है कक्षा में घूमती रही दिखाई देगी। किस ग्रह के दिन का मान और उसके अक्ष का झुकाव लगभग पृथ्वी के दैनिक मान और झुकाव के समतुल्य है? तो वह मंगल का है। मंगल पर जीवन की उपस्थिति के लिए कौन कौन सी अवस्था पृथ्वी के समान है? तो वह जो है वायुमंडलीय संगठन, हिमशीतित जल, बर्फ छत्रक तथा अक्ष का झुकाव, यह हमारे जो है मंगल पर जीवन की उपस्थिति के लिए जो है अवस्था पृथ्वी के समान है। फिनिक्स मार्स लैंडर मंगल ग्रह की सतह पर किस तिथि को उतरा? तो वह 26 मई 2008 को। यह तिथि बहुत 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 इम्पोर्टेंट है। बृहस्पति का वलय होता है सिलिकेटों का बना हुआ। किस ग्रह पर पृथ्वी के अलावा जीवन की संभावना है क्योंकि वहाँ पर्यावरण जीवन के लिए बहुत अनुकूल है? तो वह यूरोपा बृहस्पति का चंद्रमा जो कि उपग्रह के नाम से है, वहाँ पे जो है पर्यावरण जीवन के लिए बहुत अनुकूल है। बृहस्पति के वलयों की खोज किसने की थी? तो वाइजर ने। किसने किया? वाइजर महोदय ने सत्रह सौ उन्यासी में किया था। कौन से ग्रह का सर्वाधिक प्राकृतिक उपग्रह है? तो वह जो है शनि। शनि की जो है उपग्रह जो है सर्वाधिक प्राकृतिक जो है। शनि सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में कितना समय लेता है? तो उनतीस दशमलव पाँच वर्ष। हबल अंतरिक्ष टेलीस्कोप ने उन्नीस सौ पंचानवे में पहली बार एक दूरस्थ तारे की सतह की छाया भेजी थी। उस तारे का नाम, तो उस तारे का नाम जो था बिटलग्यूस। क्या था? बिटलग्यूस। अपनी यात्रा के सात वर्षों के बाद अंतरिक्ष यान कैसिनी जून 2004 में किस ग्रह का चक्कर लगाना बंद कर दिया था? तो वह शनि ग्रह का चक्कर लगाना जो कैसिनी है वह बंद कर दिया था जून 2004 में। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह जो है वह क्या है? चंद्रमा है, जो कि पृथ्वी के चारों ओर क्या है, चक्कर लगाता रहता है। चंद्रमा के एक परिभ्रमण जो है एवं घूर्णन दोनों में समान समय लगता है। इसे एक चक्कर पूरा करने में साढ़े सत्ताईस दिन लगता है तथा इतने ही समय में अपने काल्पनिक धुरी पर भी एक बार घूम जाता है। पृथ्वी से चंद्रमा की औसत दूरी जो है तीन लाख चौरासी हज़ार किलोमीटर है और चंद्रमा अपनी कक्षा में पृथ्वी से अधिकतम दूरी पर होता है तो इसे अपभू कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? अपभू कहते हैं। जब चंद्रमा जो है अपनी कक्षा में जो है पृथ्वी से सबसे अधिक दूरी पर होता है। चंद्रमा जब पृथ्वी से न्यूनतम दूरी पर होता है तो उसे उपभू, जब अधिकतम दूरी पर होता है तो उसे अपभू और जब न्यूनतम दूरी पर होता है तो उसे उपभू कहते हैं। यह मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि परीक्षा में घुमा फिर के पूछ दिया जाता है कि उपभू किसे कहते हैं और अपभू किसे कहते हैं। तो चंद्रमा जो है अपनी कक्षा में जो है पृथ्वी से अधिकतम दूरी पर जब होता है तो उसे अपभू कहते हैं और जब न्यूनतम दूरी पर होता है पृथ्वी से न्यूनतम दूरी पर तो उसे उपभू कहते हैं।
चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है, अतः जीवन की संभावना नहीं है। चंद्रमा पर वायुमंडल जो है वहाँ पे नहीं पाया जाता है, इसलिए वहाँ पे जीवन का रहना वहाँ पे संभव नहीं माना जाता है। चंद्रमा के पश्चिमी भाग में जो है धरातल पर मौजूद विशाल मात्रा में धूल जो है धूल कण को शांति का सागर क्या कहते हैं उसे? शांति का सागर। शांति का सागर पूछ लिया जाता है किसे कहा जाता है, तो चंद्रमा के पश्चिमी भाग में जो है धरातल पर मौजूद जो है विशाल मात्रा में जो धूल के कण पाए जाते हैं उसे हम शांति का सागर के नाम से जानते हैं। चंद्रमा पर दिखाई देने वाला सफ़ेद भाग पर्वत और काला भाग क्रेटर का प्रतिनिधित्व करता है। चंद्रमा पर स्थित सबसे ऊंचा पर्वत लिबनिट्ज है जो कि पैंतीस हजार फीट ऊंचा है। चंद्रमा को जीवाश्म ग्रह भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पूछा जाता है जीवाश्म ग्रह किसे कहते हैं, तो चंद्रमा को जीवाश्म ग्रह कहते हैं। मेयर इम्ब्रियम चंद्रमा के सतह पर स्थित सबसे बड़ा क्रेटर है। जो चंद्रमा पर जो दिखाई देता है क्रेटर, वह जो है मेयर इम्ब्रियम जो कि उसके सतह पर सब स्थित सबसे बड़ा क्रेटर है। नील आर्मस्ट्रांग, नील आर्मस्ट्रांग जो कि अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री थी, यह जो है अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री चंद्रमा के सतह पर कदम रखने वाले जो है पहले व्यक्ति थे, जो कि इक्कीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को जो है चंद्रमा पर पहली बार वह उतरे थे। चंद्रमा की आयु उतनी ही है जितनी पृथ्वी की। चंद्रमा से प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में एक दशमलव तीन सेकंड का समय लगता है। और चंद्रमा एवं पृथ्वी के द्रव्यमान का अनुपात वन पॉइंट एट्टी वन है, एक अनुपात इक्यासी। चंद्रमा के अध्ययन को सेलेनो जो है सेनेल सेलेनोलॉजी क्या कहते हैं, सेनेले जो है सेलेनोलॉजी, जो कि चंद्रमा का अध्ययन उसमें माना जाता है। भारत के पहले चांद मिशन यान जो कि चंद्रयान एक से एक ने चौदह नवंबर 2014 को, जो चंद्रयान फर्स्ट है वह चौदह नवंबर 2014 को चांद की सतह को जो है सतह को जो है छुआ था। कौन? चांद मिशन यान जो है चंद्रयान फर्स्ट। चौदह नवंबर 2014 को चांद पर अंतरिक्ष यान भेजने वाले चार देशों के विशिष्ट क्लब में जो है भारत शामिल हुआ पहली बार। सी ऑफ ट्रांक्विलिटी कहाँ पर है? तो वह चंद्रमा पर है। मानव ने चंद्रमा पर पहला कदम कब रखा? तो वह उन्नीस सौ छिहत्तर सॉरी उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में, जो कि आर्मस्ट्रांग के नाम से जो है, जो कि नील आर्मस्ट्रांग जो कि हमारे अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री थे, वह पहले व्यक्ति जो है इक्कीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को सबसे पहले बार कदम रखा था।
चंद्र ग्रहण कब होता है? तो जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है। बहुत मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। परीक्षाओं में चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण दोनों में से एक पूछ लिया जाता है। तो चंद्र ग्रहण कब होता है? जब सूर्य और चंद्रमा के बीच जो है पृथ्वी आ जाती है, तब हमारा क्या लगता है? चंद्र ग्रहण लगता है। चंद्रमा की पृथ्वी से दूरी कितनी है? तो तीन लाख चौरासी हज़ार किलोमीटर जो है चंद्रमा से पृथ्वी की दूरी है, बीच की दूरी। हेल बॉप किसका नाम है? तो पुच्छल तारा को हम हेल बॉप के नाम से जानते हैं। क्या? हेल बॉप जो है पुच्छल तारों का जो है नाम है। टूटने वाला तारा किसे कहा जाता है? तो उल्का से जो है टूटा हुआ तारा जो उसे हम टूटने वाला तारा कहते हैं, उल्का से जो है उल्का को। सौरमंडल में क्षुद्र ग्रह जो है एस्टेरॉयड जो है छोटे खगोलीय पिंड है। ये जिन ग्रहों के मध्य पाए जाते हैं वे हैं मंगल और बृहस्पति। अंतरिक्ष में कुल कितने तारामंडल है? तो अंतरिक्ष में कुल अट्ठासी तारामंडल हैं। बाह जो है ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा कहलाता है, तो अभिनव तारा को जो है ब्रह्मांड में जो है विस्फोटी तारा के नाम से जानते हैं। सौर प्रणाली की खोज किसने की? तो कॉपरनिकस महोदय जी ने सौर प्रणाली की खोज की थी। नॉर्वे में अर्धरात्रि के समय सूर्य कब दिखाई देता है? तो वह इक्कीस जून को। सूर्य के रासायनिक मिस जो है मिश्रण में हाइड्रोजन का कितना प्रतिशत होता है? तो इकहत्तर प्रतिशत जो होता है सूर्य पर जो है हाइड्रोजन का पाया जाना इक्कीस परसेंटेज, इक्कीस प्रतिशत। सुपरनोवा क्या है? तो यह विस्फोटी तारा है। तारे पूर्व से पश्चिम में ज़्यादा दिखाई देते हैं क्योंकि पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। पृथ्वी सूर्य से अपनी अधिकतम दूरी पर कब होती है? तो वह चार जुलाई को जो होती है, चार जुलाई को पृथ्वी सूर्य से अपनी अधिकतम दूरी पर मानी जाती है। किस ग्रह को लघु और जो है तंत्र भी कहा जाता है? बृहस्पति को जो है लघु और तंत्र कहा जाता है। मार्स ओडेसी किस ग्रह का कृत्रिम उपग्रह है? तो मंगल जो है मंगल ग्रह का जो है मार्स ओडेसी उपग्रह माना जाता है। नासा द्वारा मार्स क्यूरियोसिटी रोवर जो है नामक अंतरिक्ष यान किस ग्रह पर जीवन की संभावना तथा उसके वातावरण के अध्ययन के लिए भेजा गया है? तो मंगल जो है गेल क्रेटर नामक स्थान पर।
किसने पहली बार कहा कि पृथ्वी गोल है? तो अरिस्टोटल जो है, अरस्तु अरस्तु जो हमारे हैं वह पृथ्वी को गोल माना था सबसे पहली बार। सौरमंडल में सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति। नासा के जूनो मिशन किस ग्रह से संबंधित है? तो वह बृहस्पति ग्रह से जो है संबंधित माना जाता है। दोस्तों हमारा सब क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बस हम सरसरी ज्ञान देखते चले जाएँ, बस आप उसे नोट डाउन करते चलिए, क्योंकि ये परीक्षाओं में अक्सर पूछे जाने का हंड्रेड परसेंट जो चांस बना रहता है। द्रव्यमान के अनुसार ग्रहों का अवरोही क्रम जो है बृहस्पति, शनि, वरुण, अरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल तथा बुध जो है यह अवरोही क्रम है इसका, जो कि द्रव्यमान के अनुसार दिया गया है। मैगलन अंतरिक्ष यान किस ग्रह हेतु भेजा गया है? तो यह शुक्र ग्रह के लिए भेजा गया था। किसने सर्वप्रथम कहा था कि पृथ्वी गोलाकार है? तो अरस्तु महोदय जी ने सर्वप्रथम पृथ्वी को गोल माना था। सौरमंडल का सबसे भारी ग्रह तो बृहस्पति जो है बृहस्पति है। सूर्य का प्रभाव जो है प्रभामंडल प्रकाश के अपवर्तन से उत्पन्न होता है, वह पच्छाभ कपासी मेघों के हिम स्फटिकों में। सूर्य से सबसे दूर का ग्रह कौन सा है? तो वरुण सबसे दूर का ग्रह है। वरुण से पहले सूर्य से सबसे दूर का ग्रह कौन सा था, जिसे 2006 में आई यू एन जो है आई यू सी एन की प्राग सम्मेलन में ग्रह का दर्जा छीन लिया गया था? तो वह प्लूटो, जिसे यम के नाम से जानते थे। प्लूटो जो है यम, यह हमारा जो ग्रह नौ ग्रहों में से सबसे दूर का ग्रह था। यह 2006 में इसे जो है ग्रह के नाम से जो है जो है इसे ग्रह आई यू सी एन जो है प्राग सम्मेलन में जो है ग्रह का दर्जा इसे इसे छीन लिया गया। चंद्रमा के धरातल पर दो व्यक्ति एक दूसरे की बात नहीं सुन सकते क्योंकि चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है, वहाँ पे जो है निर्वात पाया जाता है। जब किसी वस्तु को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाया जाता है तो उसका भार जो है घट जाता है, जो कि एक बटे छः हो जाता है, वस्तु का, वस्तु के भार का एक बटे छः हो जाता है। सुमेकर लेवी नाइन धूमकेतु किस ग्रह से टकराया था? तो वह बृहस्पति ग्रह से जो है सुमेकर लेवी नाइन जो है धूमकेतु वह बृहस्पति ग्रह से जो है बृहस्पति ग्रह से टकराया था। टाइटन सबसे बड़ा उपग्रह चंद्रमा है किसका? तो शनि का। सूर्य का चक्कर लगाने में सबसे ज़्यादा समय कौन लेता है? तो प्लूटो, जिसे 2006 में जो है ग्रह का दर्जा, ग्रह के दर्जे से हटा लिया गया था, छीन लिया गया।
यूरेनस अरुण जो है सूर्य के चारों एक जो है चारों ओर एक परिक्रमा में जो समय लेता है वह चौरासी वर्ष लेता है, जो कि सूर्य का चक्कर जो है चौरासी वर्ष में अरुण जो होता है एक परिक्रमा पूरा कर लेता है। सूर्य के परिक्रमण अवधि के अनुसार ग्रहों पर जो है आरोही क्रम जो है बुध अट्ठासी दिन, शुक्र दो सौ पच्चीस दिन, पृथ्वी जो है तीन सौ पैंसठ दशमलव दो पाँच दिन, मंगल छः सौ सत्तासी दिन, बृहस्पति जो है वह ग्यारह दशमलव नौ वर्ष, शनि उनतीस दशमलव पाँच वर्ष, अरुण चौरासी वर्ष और जो है वरुण एक सौ पैंसठ वर्ष। यह हमारा जो है ग्रहों का आरोही क्रम है जो कि अवधि सूर्य के परिक्रमण अवधि के समय अनुसार दिया गया है। कौन सा ग्रह सूर्य से सबसे अधिक दूरी पर होता है? तो वह वरुण ग्रह है, जिसकी सूर्य की परिक्रमा करने की अवधि एक सौ पैंसठ वर्ष होता है। हाइड्रोजन, हीलियम तथा मीथेन प्रमुख गैसें हैं जो ग्रहों पर विद्यमान होती है। किस किस ग्रहों पर? तो वह है बृहस्पति, शनि और मंगल। ये हमारे तीन ग्रह हैं जिसपे हाइड्रोजन, हीलियम और मीथेन गैसें प्रमुख रूप से जो है यहाँ पे विद्यमान पाई जाती है। वह देश जो अपने सेलिनो जो सेलिनी जो है सेलेनोलॉजिकल जो है जो हमारा सेलेनोलॉजिकल तथा अभियांत्रिकी जो है सेलिनी जिसे कहते हैं, परीक्षणकर्ता को चंद्रमा की कक्षा में भेजने वाला एशिया का प्रथम देश जो है वह हमारा जापान को माना जाता है, जापान देश है। उत्तरी ध्रुव प्रकाश के लिए वायुमंडल की कौन सी परत जिम्मेदार है? तो वह आयन मंडल जो है यह उत्तरी ध्रुव प्रकाश के लिए जो है जिम्मेदार माना जाता है। यदि एक प्रेक्षक तारों को क्षितिज से लंबवत उठते देखता है तो वह अवस्थित होता है कहाँ पे? तो वह विषुवतीय रेखा पर अवस्थित होता है। किसने सर्वप्रथम प्रतिपादित किया कि सूर्य ब्रह्मांड का केंद्र है और पृथ्वी उसकी परिक्रमा करती है? तो वह कॉपरनिकस महोदय जी ने सर्वप्रथम प्रतिपादित किया था। सूर्य के केंद्र में उपस्थित पदार्थ किस अवस्था में है? तो वह प्लाज्मा अवस्था में पाया जाता है। सूर्य के केंद्र में उपस्थित पदार्थ जो है। खग्रास जो पूर्ण सूर्य ग्रहण केवल सीमित भू क्षेत्र में ही दिखाई पड़ता है, क्योंकि पृथ्वी के अनुप्रस्थ परिच्छेद की तुलना में पृथ्वी पर पड़ने वाली चंद्रमा की छाया का आकार छोटा होता है, इसलिए जो है जो है सूर्य ग्रहण केवल सीमित भू क्षेत्र में ही दिखाई पड़ता है। तो दोस्तों।